अलो आज हम आप लोगों के सामने एक और नया मॉडल लेके आये हैं जो है पारलल लाइन से लेकिक जिसके उपर हैडिक हमने बनाई है प्रोपर्टीज ऑफ पेरलल लाइन्स तो प्रोपर्टीज ऑफ पैरलल लाइन्स में सबसे पहले हम बात करेंगे वर्टिकल ही एक यंज़ कि तो और थोणों आपस में वर्टिकल उपोजिट हैं सब्सक्वेस हैं अगर इनको आपस में ट्रेश करके देखें तो इस मॉडल होता है कि वर्टिकल ओपोजिट अंगल जो हैं वो इकवल होते हैं हमने टू और थी को करके देखा इसी तरह सेह अगर वन और को भी करके देखें तो यह दो एंगल जो है आपस में ट्रेस करके एकोल आएगा और एंगल 7 जो है एंगल 6 को लाएगा सेकेंड में हम बात करते हैं हैं corresponding angles की अगर parallel lines के अंदर हमारे पास 8 angles बन रहे हैं तो इसके अंदर हम next बात करेंगे corresponding angles की जो parallel lines के one side पे होते हैं और upside जिस तरह से one और eight अगर हम one और eight की बात करें तो आप इससे देख सकते हैं कि यह दो अंगल जो हैं वो equal है इटवेंस यह model हमारी पूरी तरह से help कर रहा है कि हम किसी भी एंगल को उसकी जगह से निकाल के यह चेक कर सकें कि क्या यह ब्राबर है जिस तरह से one और eight equal आए इसी तरह से two और six जो हैं यह भी आप देख सकते हैं तू और six को जब हमने trace किया तो यह भी प्राबर है इसका मतलब जो हमारे corresponding angles हैं वो equal होते हैं one और eight equal आया two और six equal आएगा इसी तरह से three जो है वो seven के equal आएगा और four जो है वो five के equal आएगा उसके बाद हम थर्ड प्रोपर्टी की बात करें इंटिरियर एंगल्स इंटिरियर मतलब कि दो पैरल लाइंज के इंटिरियर बीच ओले एंगल्स हमारे पास चार इंटिरियर एंगल्स है एंगल three एंगल four एंगल eight और एंगल six अगर alternate की बात करें तो opposite side की बात होगी यहां जैसे एंगल three equal होगा alternate यानि दूसरी side पे एंग जो हैं वो equal हैं इसका मतलब एंगल three और एंगल six जो है these are equal similarly we can prove एंगल four is equal to angle eight अकर हम four और eight की बात करें तो यह एंगल्स भी आपस में जो है वो बिल्कुल equal हैं तो alternate interior angles का कहना क्या हुआ कि हम लोग आपस में बराबर हैं next अगर हम property भी बात करें तो that is co-interior angles co-interior मतलब कि interior angles की बात करनी है लेकिन एक ही side पे बात करनी है जो angle four और angle six की यहां बात चल रही है और देखने में लग रहा है यह दोनों बराबर तो है नहीं लेकिन यहां property हमारी क्या बनती है कि angle four और angle six को जब हम add करते हैं तो वो एक straight angle बनता है आप check कर सकते है four और six जो है वो एक straight angle बन गया है इसका मतलब कि sum of co-interior angles is equals to 180 degree इसी तरह से अगर हम four और six की बात कर रहे हैं कि यह 180 degree है इसके दूसरी side three और eight की बात करें तो इन दोनों का sum जी कितना आएगा 180 degree है यह दिखिए angle three और angle eight जो है again it makes a straight angle so it is equal to 180 degree तो यह जी हमारी properties of parallel lines एक model की help से हम लोगों ने इसको working में करके देखा कि किस तरहां से parallel lines की properties को prove करने के लिए एक model हमारा कितना useful है जितनी भी properties है parallel lines की एक ही model के साथ हम प्रूव कर सकते हैं उमीद है आप लोगों को मेरी यह वीडियो बहुत पसंद आई होगी अगर आप लोगों को यह पसंद आई है तो आप प्लीज इसको like करें share करें and subscribe करें ताकि हम आने वाले time में और अच्छे अच्छे वीडियो बनाके और अच्छे अच्छे models बनाके आप लोगों के सामने लेके हैं thank you very much